नमस्कार, हम आपके साथ फिर से प्रस्तुत हैं Sanwale Sapno Ki Yaad का अगला भाग लेकर। पीछे आपने देखा किस तरह से लेखक को अपने मन की अभिव्यक्ति एक संस्मरण के द्वारा की और salim ali पक्षियों के बारे में कहा करते थे कि प्रकृति और पक्षियों को मनुष्य का मनुष्य की नज़रों से देखना उसकी सबसे बड़ी भूल है। क्या प्रकृति को देखकर मन में वो रोमांच उभर कर आता है? यदि हम मनुष्य की तरह से सोचें, नहीं आता। वो एक मिथक के रूप में इस उबड़ खाबड़ जमीन पर उभरे थे salim ali. सुनते ही उनका नाम पक्षियों की याद हो आती है। ठीक उसी तरह से जिस प्रकार वृंदावन का नाम सुनकर कृष्णा की याद हो जाती है। बहुत समय पहले कृष्णा ने कब वहां पर मटकी फोड़ी, कब वहां की गलियों में रास रचाया और अपनी बांसुरी की धुन पर सबको दीवाना बनाया, ये बात कोई नहीं जानता। लेकिन आज भी जब वृंदावन का नाम आता है तो लगता है कि उन गलियों में उस सांवले जमुना जी के किनारे बैठकर न जाने कब कान्हा जी अपनी मुरली की धुन बजाते हुए वहां पर चले आए और सबके पांव वहीं पर थम जाएं। ये कोई नहीं जानता, यह सब केवल एक मिथक है। उसी प्रकार जो हमारे salim ali हैं, उनका जो व्यक्तित्व था इसी तरह का था। वो एक दुबले पतले थे और मरियल से थे, क्योंकि यात्राओं के बारे में उन्हें बार-बार जगह-जगह घूमना पड़ता था। घूमते-घूमते उनका स्वास्थ्य दिन प्रतिदिन बिगड़ता जा रहा था और ऊपर से उन्हें कैंसर जैसी जानलेवा बीमारी, यही बीमारी उनकी मौत का कारण बनी। उनकी पत्नी उनका बहुत ध्यान रखती थी, तहमीना उसका नाम था और वो उनकी सहपाठिका भी थी। अपनी बीमारी के कारण वो अपने क्षति पूरी नहीं कर पाए। क्षति होता है 100 वर्ष। 100 वर्ष पूरे होने से कुछ ही समय पहले उनकी मृत्यु हो गई। उन्हें birdwatcher भी कहा जाता था। उन्हें birdwatcher क्यों कहा जाता था और उनके जीवन की वो कौन सी घटना थी जिसने उन्हें पक्षी प्रेमी बना दिया, जानेंगे हमारे अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।